उन्होंने हमेशा आम जनता के साथ जन कल्यानवा उनके उत्थान के प्रती समय वेतीत करने की बाद कही उन्होंने कहा कि सभी एक जूट हो जाएं तथा कॉंगरिस को मजबूत करने के लिए दिन रात एक कर दें क्यूंकि देश में कॉंगरिस के पक्ष में हवा है इस अफसर पर उन्होंने विस्तापितों को कोल बांध परियोजन से मिलने वाले एक प्रतिशत लाभाम्स के अलावा फ्री बिजली को लेकर सरकार शेप्रशन किया कि अब विस्तापितों को उनका हक देने में देरी क्यों हो रही है रामलाल ठाकुर ने कहा कि वे पुरानी पेंशन स्कीम को दोबारा बहल करवाएंगे नियाय योजनक के तहट 6,000 रुपे महीने महिला के खाते में आएंगे साथ ही रिक्त पदों को 31 मार्च 2020 से पहले भरा जाएगा इसके अलावा सरकारी नौकरियों में महिलाओं को 33 प्रतिशत आरक्षन किसानों के लिए अलग बजट रेन ना चुका पाने वाले की सूरत में गिरफतारी का ना होना स्वास्तेवा शिक्षा के बजट को दुगना कर रा मन्रेगा के तहट 1500 दिन का रोजगार देना भूमी अधिगरहन कानून के तहट किसानों को चार गुना मुआज़ा देना आदी योजनाएं कॉंगरिस के घोशना पत्तर में शामिल हैं जिला बिलासपुर के विश्विक्याद शक्ति पीट शिरी नैना देवी में जाली नोट का मामला सामने आया है प्राब जानकारी के अनुसार ये जाली नोट का मामला नैना देवी में पहली बार प्रकाश में नहीं आया है पहले भी कई बार यहां पर जाली नोट देकर दुकानदारों को ठगा जा चुका है मंदिर के समीप दुकान करने वाले दुकानदार गोल्डी ने बदाया कि गतरात एक शरधालू परशाद लेने के लिए उनकी दुकान में आया और 20 रुपे का परशाद खरीदा जिसके बाद लड़के ने उसे असीर पे हटा दिये उक्त शरधालू अंधेरे का लाब उठा कर सौर पे का जाली नोट देकर चला गया जब उसने सुभा पैसे की काउंटिंग शुरू की और बैंक करमी को वो नोट दिखाये तो बैंक करमी ने इसे नकली करार दिया बाद में गौर से जब नोट को देखा गया तो नोट में ना तो पटी पर RBI लिखा था और पानी लगने से उसका रंग भी उतर रहा था हालांकि दुकानदार गोल्डी को मलाल है कि उसे चूना श्रद्धालू ने लगाया लेकिन दुकानदारों को भी सचेत रहने की आवशकता है उन्होंने कहा कि नोट को पहले अच्छी तरह जांच लें उसी के बाद किसी को परशाद या अन्यवसुएं दें प्राचीन वा पारंपरिक मेलों का धनी ट्रांसगीरी क्षित्र में इन दिनों वीशु मेले की धूम है जिला बिलासपुर के अलावा जिला शिमला और उतराखंड से इन दिनों जगा जगा पर वीशु मेलों का आयोजन हो रहा है संकरांती से शुरू होए इस मेले को जगा जगा पर आयोजित किया जाता है मेले में जहां ठोडो नृत्य खेल का मनुरंजन लोग उठाते हैं वहीं कुष्टी दंगल के अलावा सांस्क्रेतिक लोग संगीत मुजारा नाटी आधिका दौर भी चलता है पूरे देश से मेलों में पहलवान यहां पहुंचते हैं वहीं इस कुष्टर में मेहमानों की भी खूब आव भगत होती है क्षेतर में सकरांती के दिन जिला शिमला सिर्मार और उत्राखंड के शुरूमोनी शिरूगल महराज चूडीदार महराज के मंदिर में नए साल में खुश्खाली, सुक्सिम्रिदी, प्रेमव, भाईचारा बना रहे इसके लिए बुरास के फूल चढ़ाये जाते हैं सबसे पहले लोग गाउं के साज़ा आंगन में एकतरित होते हैं सभी बुरास के फूल लेकर आते हैं फिर धोल नगाडों के साथ देव महिमा का गुनगान किया जाता है और मंदिर परिसर में पहुँचकर कुल देवता को फूल अर्पित किये जाते हैं पूजा अर्चना के बाद से समूचे क्षेतर में मेले का आयोजन किया जाता है आपको बता दें कि समूचे क्षेतर में एक से दो दिन तक अलग-अलग जगाओं पर आपसी मिलन के प्रतीक वूशू मेलों का आयोजन पूरे महा चलता रहता है प्राचिन काल से चली आ रही मेले की परंपरा को क्षेत्री लोग आज तक संजोए हुए हैं मेले के दिन गाउं में लोग एकत्रित होकर देवचडी को शाक्षी मानकर आपसी भायचारे में रहने का कुल देवता से आशिर्वाद लेकर पुरानिक संस्कृति के आधार पर देवचडी को गाजे बाजे के साथ मेला स्काल तक पहुँचाते हैं जहां पर सभी लोग देवता का आशिर्वाद लेते हैं और मेले का शुभारम होता है इसके बाद लोकनाटी हारूल का दौर शुरू होता है जिसमें सभी महमानों से मनुरंजन करवाया जाता है उस्ति दंगल में प्रथम रहने वाली टीम को सम्मानिद भी किया जाता है इसी तरह ठोडो नित्य में भी प्रथम टीम को उपहार से सम्मानिद किया जाता है